नमस्कार। jharkhand में इस साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं। हेमंत सोरेन सरकार के सामने बीजेपी ने हिमंता बिस्वा सरमा को फ्रंट फुट पे खेलने के लिए चुनाव की तैयारियों में लगाया है। असम के सीएम हैं, jharkhand के चुनाव सह प्रभारी हैं, हमारे साथ इस बातचीत में शामिल होंगे। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है। लगातार आप jharkhand का दौरा कर रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं आप jharkhand में? क्या बीजेपी ने एक टफ टास्क आपको दे दिया है?
आ, जैसे मेरा जो अपना अंदाज है, चार स्टेट का चुनाव होने वाला है और लोकसभा का नतीजा का अगर परिणाम का हिसाब से हम कंपेयर करता हूँ तो jharkhand को मुझको ऐसा नहीं लगता है कि यहाँ में बहुत टफ टास्क है। हमारे कार्यकर्ता उत्साहित है, लोग अपना आ, काम अपने अपने जगह में कर रहा है और चुनाव का एक प्रकार से हमारा अच्छा तैयारी है। तो इसीलिए मुझको ये नहीं लगता है कि jharkhand बहुत टफ है, लेकिन हर चुनाव ही जब तक परिणाम नहीं आते हैं तब तक हमें कॉम्प्लिसेंसी होना नहीं चाहिए।
ये जो आप लोकसभा चुनाव परिणाम की आप बात कर रहे हैं, खास करके एक जो चीज़ देखने को मिली चुनाव परिणामों में कि ट्राइबल सीटें जो है उस पे इंडिया अलायंस ने जीत दर्ज की, पाँच की पांचों सुरक्षित सीट। तो ये आप अगर 2019 का विधानसभा चुनाव भी अगर देखें तो ये जो 28 सुरक्षित सीटें हैं ट्राइबल्स के लिए, उसमें मात्र आप दो सीट जीत पाए और इसको इंडिया अलायंस बढ़त के तौर पे और अपनी जीत के तौर पे पेश कर रहा है।
देखिए, jharkhand को मैं एक प्रदेश मानता हूँ और आदिवासी लोगों का और आदिवासी जनता का भी एक हम प्रदेश मान सकता हूँ। लेकिन अगर आप बताएगा कि हम आदिवासी में इंडिया जीता है तब परिणाम ऐसा आ जाएगा कि नॉन आदिवासी में बीजेपी जीता है। मेरा लगता है कि jharkhand जैसा महान प्रदेश को आदिवासी नॉन आदिवासी दृष्टिकोण से देखना नहीं चाहिए।
जी।
चुनाव में इतना ही परिणाम है कि वो पाँच सीट में जीते हैं, हम नौ सीट में जीते हैं। अगर मैं आगे जाके आपको बोलना चाहूँगा jharkhand का निवर्तमान मुख्यमंत्री जी
जी,
उनका जो सरायकेला सीट है वहाँ में भी हम विजयी हुआ है लोकसभा चुनाव में। तो मेरा लगता है कि ये चुनाव में आदिवासी लोगों ने बीजेपी को वोट नहीं दिया, ऐसा बोलना ठीक नहीं है। आदिवासी समाज हमेशा बीजेपी का साथ है और बीजेपी का साथ रहेगा, ये मेरा विश्वास है।
आप जिस तरीके से डे वन से जो मुद्दे उठा रहे हैं यहाँ पे, हालांकि हाई कोर्ट की जो, जो भी टिप्पणी आई 22 तारीख को फिर से उस पर सुनवाई होनी है, ये ठीक है कि हाई कोर्ट भी ये मान रहा है, लेकिन हिमंता बिस्वा सरमा जो मुद्दे उठा रहे हैं बांग्लादेशी घुसपैठ का, डेमोग्राफी में चेंजिंग का, ये ऐसा सवाल है कि आप जिसको पीड़ित बता रहे हैं वो उस दुख से वाकिफ ही नहीं है। आदिवासी समाज अपने आप को तो वो मान ही नहीं रहा है, तो क्या ये मुद्दा काम कर पाएगा चुनाव में?
देखिए, पहला क्या यह चुनाव का मुद्दा है? पहला आपको मैं यही प्रश्न पूछूंगा, क्या बीजेपी इसको चुनावी मुद्दा बना रहा है?
मैं, मैं भी यही समझना चाह रहा हूँ।
हाँ, मेरा आंसर है ना। किस लिए? घुसपैठियों का जो समस्या है, ये समस्या समझने के लिए आपको एक बहुत बड़ा अंतर्दृष्टि चाहिए। जैसे आप मान लीजिए जो भी एक आदिवासी कॉन्स्टिट्यूएंसी संथाल परगना का उठा लीजिए, पहले आप उसमें देखिए 2009 सन में मुसलमान समूह कितना था, फिर आप 9 से 16 का वोटर लिस्ट देखिए, वही सीट में मुसलमान समूह कितना बढ़ा है।
जी।
फिर आप 19 का वोटर लिस्ट देखिए, मुसलमान समूह कितना बढ़ा है। फिर आप 26 का लोकसभा चुनाव का सीट वोटर लिस्ट देखिए, आप कितना मुसलमान समूह बढ़ा है और साथ में आदिवासी समूह कितना कम हुआ है।
जी।
जब कोई एक बढ़ेगा दूसरा लोग तो कमेगा ही, जब तक हम परसेंटेज का हिसाब से बात करूंगा, संख्या का हिसाब से बात करने से अलग होता है, परसेंटेज का हिसाब से बात करने से यहाँ लोग बोलते हैं कि आदिवासी घटा है परसेंटेज में, ये गलत है, मुसलमान बढ़ा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये नहीं, मैं आपको यही बताना चाहता हूं।
नहीं, तो मैं, मैं, मैं
लेकिन ये मुद्दा किस लिए जब तक 19-20 परसेंटेज होते रहता है आपको दिखाई नहीं देते हैं। पाकुड़ में अभी दिखाई देते हैं, लेकिन जब दिखाई दिया है तब हम कुछ करने का स्थिति में हम लोग नहीं रहा।
जी।
बाकी जगह में शुरुआत हुआ है। तो ये इलेक्शन हमने एक तरीका हिस, का हिसाब से लिया हूं कि चुनाव का पहले ना सही, चुनाव का बाद कम से कम घुसपैठिया का मुद्दा बने। jharkhand का इंटेलेक्चुअल, jharkhand का कोर्ट, jharkhand का अधिक अधिकारी, jharkhand का आदिवासी समाज, कम से कम ये बात एक बात दस साल बाद भी बताएगा ने बीजेपी ने ये मुद्दा उठाया था, हमने ये मुद्दा को मुद्दा नहीं माना, इसलिए हमारा यही हालत है।
मतलब आप
हमारा आसाम में ये मुद्दा कांग्रेस लोग उठाया था इन नाइनटीन सिक्सटीज में, किसी ने इंपॉर्टेंस नहीं दिया।
जी।
आज अगर हम सिक्सटीज में कांग्रेस का जो असेंबली में स्पीच था लीडर्स का, यही भाषा आज हम बोल रहा था। वो समय हमारा आसामिया समाज भी इसको इग्नोर कर दिया था, बंगाल में भी लोग इग्नोर करता है, लेकिन आज परिणाम देखिए, आज बांग्लादेश देखिए। तो ये मुद्दा आप इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन ये मुद्दा आपको स्ट्राइक करेगा ही करेगा। मुद्दा का हिसाब से नहीं, jharkhand का अस्मिता और jharkhand का भविष्य में इसको स्ट्राइक करेगा।
मतलब आप ये बोल रहे हैं कि ये पॉलिटिकल इशू नहीं है बीजेपी के लिए।
मेरे लिए यह पॉलिटिकल इशू नहीं है, इसलिए इसमें हम पॉलिटिकल मुद्दा हमारा पास इतना है, कोई मुद्दा चुनाव में हम लोग as a responsible political party हम लोग खड़ा करता हूं, जो आगे में भी उसका इम्प्लीकेशन होते हैं। कोई मुद्दा होता है तुरंत चुनाव के लिए, ये मुद्दा तुरंत चुनाव के लिए नहीं, ये मुद्दा jharkhand का भविष्य के लिए।
आप अभी थोड़ी देर पहले बोले कि अगर इंडिया अलायंस के लोग ये बोलते हैं कि आदिवासी सीटों पे उन लोगों ने जीत दर्ज की, तो दूसरी तरफ गैर आदिवासी सीटों पे बीजेपी ने जीत दर्ज की नौ सीटों पे। क्या jharkhand में मुद्दों को नहीं पकड़ पा रही है बीजेपी?
देखिए, वो बातें नहीं, मुद्दों को हमें, हमारा तो ये मानना है ना हम आदिवासी सीट जीते हैं ना हम नॉन आदिवासी सीट जीते हैं, हम jharkhand में सीट जीते हैं।
हम्म।
ये मैं कोई भी स्टेट के लिए हमें चुनाव परिणाम ऐसे असेसमेंट करना सही नहीं है। सोलह सीट में चुनाव हुआ, बीजेपी नाइन, इंडिया फाइव।
जी।
फिर उसमें हर पोलिंग बूथ में जाइए, किसने आपको वोट दिया किसने नहीं दिया, ये चुनाव ऐसे नहीं देखते हैं। चुनाव एक स्टेट का सामग्रिक परिस्थिति उसे देखते हैं। बीजेपी ने jharkhand को ठीक से देखा, ठीक से सुना, इसलिए अपने नौ सीट में विजयी हुआ। अगर हम लोग का कार्यकर्ता का गलती होते थे चुनाव का मुद्दा पारखों में, तब तो हम पास होते थे, इंडी नौ होते थे।
जी।
तो ये एक अनोखा स्थिति है। चुनाव में जब हारा वो ट्रॉफी लेके घूम रहा है और चुनाव में जो जीता उनको लोग बोल रहे हैं अब हारा है। ये तो देश में पता नहीं कहीं होते हैं, <laughs> मतलब ये एक अनोखा स्थिति चल रहा है।
ये तो पूरे देश भर में ऐसा हो रहा है। ये एक चीज़ जो देखने को मिल रही है jharkhand में, शिवराज सिंह चौहान को भी चुनाव प्रभारी बनाया गया, आप सह प्रभारी बन करके आए हैं, लेकिन फोकस में आप हैं। हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री हैं, अभी जो मानसून सत्र बीता, सदन नेता के तौर पे जब वो भाषण दे रहे थे तो आपका नाम सदन में उन्होंने नहीं लिया, लेकिन एक तरीके से इनडायरेक्टली जो है आपको वो चुनौती पेश कर रहे थे और वो ये बोल रहे थे कि कुछ लोग jharkhand में घूम रहे हैं लेकिन आसाम के लोग jharkhand में नहीं रह रहे हैं, jharkhand के लोग आसाम में रह रहे हैं, तो आने वाले चुनाव में जो है वो आपके लिए चुनौती पेश कर।
देखिए देखिए ये असम के लिए बहुत बड़ा शब्द है कि असम का जनताओं ने jharkhand का लोग जो गया थे उनको अपना जीवन में समाहित कर लिया।
हम्म। जी।
तो मैं ये मानता हूँ कि हेमंत सोरेन जी ने मेरा जननी जन्मभूमि के लिए इतना बड़ा शब्द बोला कि jharkhand से वहाँ में लोग गए हैं और वही लोग आज पॉलिटिकल फ्यूचर भी डिटरमाइन कर सकते हैं।
जी।
मतलब आप असम का बड़प्पन देखिए, आप असम का महानता देखिए। तो मैं हेमंत सोरेन जी को अपना असेंबली में ये बात रिकॉर्ड करवाने के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
लेकिन यहीं पे एक जो सवाल आ जाता है कि जो jharkhand के जो आदिवासी जो आसाम में हैं, टी ट्राइब का, भले ही उनको टी ट्राइब कहा जाता है लेकिन दर्जा ओबीसी का ही है। यहाँ जब आप कुछ सवाल उठाते हैं, आदिवासी समाज के जो यूथ, जो लड़के हैं, जो सोशल मीडिया पे उसका जो रिफ्लेक्शन दिखता है, वो लोग यह सवाल करते हैं कि हिमंता बिस्वा सरमा टी ट्राइब के मसले पे क्यों नहीं बोलते हैं, अगर आदिवासियों के लिए इतनी चिंता है।
देखिए देखिए, जो लोग असम को नहीं देखा है या असम का ऊपर आइडिया नहीं है या असम में जो घटना हो रहा है उनका ऊपर कोई भी कारण में बहुत ज़्यादा नज़र नहीं रखते हैं, वो ऐसा बात बता सकते हैं।
जी।
हमारा जो सोसाइटी है, आप भी बोला कि jharkhand से या छत्तीसगढ़ से वो लोग असम गए थे।
जी।
असम का मूल आदिवासी भी है।
जी।
जब मैं किसी जनजातियों को आदिवासी डिक्लेयर करूंगा तब उसका जो इम्प्लीकेशन होता है मेरा ऊपर नहीं होता है, आदिवासी समाज का ऊपर ही होते हैं जो पहले से।
जो ऑलरेडी पहले से।
तो हमने पहले ये लोगों तो नहीं माना कि हम लोग नहीं मानूंगा। फिर हमने बहुत ही बड़ा एक कंसल्टेशन प्रोसेस किया।
इसको बहुत बड़ा एक जो समरसता बनाने का हमने कोशिश किया।
जी।
नतीजा ये हुआ कि एसटी कमीशन, कैबिनेट दोनों ने jharkhand से गए हुए 48 कम्युनिटी को जनजाति बनाने के लिए स्वीकृति दिया।
जी।
फिर राज्यसभा में ये बिल पेश हुए <clears throat> और मेरा लगता है कि बहुत जल्द ये काम पूरा हो जाएगा। लेकिन जब तक ये काम नहीं होते हैं तब तक <clears throat> हमने जो jharkhand से 48 कम्युनिटीज गया है उनको हम सरकारी नौकरी में 3% का रिजर्वेशन दिया हूँ।
जी। jharkhand से लोग जो वहाँ गए
jharkhand से जो असम गए हैं, मुंडा, साउताली, ओराव, ये लोगों को हमने 3% सरकारी नौकरियों में हमने रिजर्वेशन दिया हूँ।
जी।
40 मेडिकल सीट उनके लिए हम आरक्षण किया हूँ। 100 से अधिक इंजीनियरिंग कॉलेज का सीट हमने आरक्षित करता हूँ। हमारा जो लोक सेवा आयोग का एग्जाम होते हैं उनमें भी उनके लिए मजिस्ट्रेट डीएसपी में हमने उनके लिए पद सुरक्षित किया हूँ और उनके लिए एक हम अलग डिपार्टमेंट बनाए हूँ, खाली उन समूहों के लिए बाहर से जो गया है उनके लिए हम एक वेलफेयर डिपार्टमेंट किया हूँ और साल में 300 करोड़ रुपया उनका कल्याण के लिए हम खर्चा किया हूँ।
जो बाहर से वहाँ पर
कल 15 अगस्त था, हमने मेरा भाषण में बोला कि जो jharkhand से और बाकी स्टेट में लोग जाके चाय बागीचा में बसा है उनका जमीन चाय बागान का है, लेकिन कल मैंने एक बड़ा अनाउंसमेंट किया हूं कि चाय बागान से वो जमीन को मैं एक्वायर करके ये लोगों को मैं समूह को मैंने देने का काम करूंगा।
जी।
तो जितना डेवलपमेंट का काम हो रहा है, हर गांव में पानी है, हर कॉलोनी में रोड है। कभी jharkhand का लोग वहां
मतलब आप बोल रहे हैं कि कोई भेदभाव नहीं है।
भेदभाव तो नहीं है, उल्टा वो आज असम का एक प्रमुख जनगण हो गया है। एमपीज है, मिनिस्टर है, विधायक है और बहुत बड़ा एसिमिलेशन है। तो मैं तो मानता हूं कि कभी हमें जो वेलफेयर स्कीम किया हूं, अगर इतना वेलफेयर स्कीम आदिवासी के लिए jharkhand में होते हैं तो बहुत बड़ा कल्याण हो जाएगा।
अच्छा, आप जब लगातार jharkhand दौरा पे आ रहे हैं, जाहिर सी बात है कि सरकार के काम का आप देख रेख भी कर रहे होंगे, मूल्यांकन भी कर कर रहे होंगे। ये कभी जो मैया योजना की शुरुआत हेमंत सोरेन ने की है, इसको मास्टर स्ट्रोक बताया जा रहा है, खास करके चुनाव से पहले। कल ही एक उन्होंने पोस्ट किया कि सैंतीस लाख महिलाओं ने जो है आवेदन दिया है। क्या ये बीजेपी के लिए खास करके चुनाव में ये भारी पड़ने वाला है, क्योंकि मध्य प्रदेश जैसा जो प्र...
देखिए, मेरा यहाँ में दो मत है। एक है क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता। चुनाव का पहले आप ये स्कीम लेके आया है, कब ये स्कीम होगा? सितंबर। चुनाव कब अनाउंस होगा? अक्टूबर नवंबर। मतलब आप क्या कर रहे हैं, दो महीना के लिए आप दो हजार रुपया माइया को दे रहा है,
जी।
लेकिन मान लीजिए आपका मन, आपका तन माताओं और बेटियों के लिए तरसता है, तो ये स्कीम आप कम से कम दो साल पहले कर लेना चाहिए था। अभी माइया में आप हजार रुपया डालेगा कि कम से कम अप्रैल से आप डालेगा?
तो वो तो बोलते हैं कि भाई हमको काम ही नहीं करने दिया गया, पहले कोरोना आ गया, फिर बाद में ईडी के जरिए जो है आप लोगों पे वो आरोप लगाते हैं।
नहीं, काम कहाँ करने नहीं आप पांच साल देखिए, देखिए कोरोना कब आए थे? उन्नीस बीस, उन्नीस बीस कोरोना में कोई बात नहीं था, आप तो खाली अकाउंट बनाना है, पैसा भेजना है।
स्टार्टिंग जी
आपने पेट्रोल का स्कीम शुरू किया, फिर बंद हो गया। फिर आपने सुलह के लिए एक हजार रुपया दूंगा, ये तो आपका अनाउंसमेंट था, पांच साल तो आपने नहीं दिया। सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज और गरीब का फैमिली को आपके आपको देना था, वो आपने नहीं दिया। आवास योजना का मकान आपने नहीं बनाए हैं।
वो बोल रहे हैं कि आवास योजना से दे रहे हैं।
आप संख्या तो आप ही एक आरटीआई करके ले सकता है, संख्या आप ले सकता है। मैं उस बहस में क्यों पड़े जब आप jharkhand का ही है, संख्या आप ले ही सकता है।
जी
फिर आप देखिए पांच लाख रोजगारी, फिर आप देखिए भत्ता, तो क्रेडिबिलिटी कहाँ है? तो माँ लोगों को हम लोग भी उत्साहित कर रहा हूं, भला दो हजार रुपया ही मिलेगा ले लीजिए कि सरकार का रुपया है। हमारा बीजेपी परिवार भी वहां जा रहा है, लेकिन सबको मालूम है कि चुनाव का बात पहला स्कीम जो बंद करेगा इसको ही बंद करेगा, किसलिए फॉर्म में ही लिखा है
जी।
कि बाद में आपको आधार दिखाना पड़ेगा, केवाईसी करना पड़ेगा। फॉर्म में ही लिखा हुआ है एक, अगर आप बड़ी ध्यान से और फॉर्म को देखते हैं, चुनाव का बाद आधार अलग होगा, फॉर्म में ही लिखा हुआ है। इसीलिए बीजेपी बेहतर योजना लेने जा रहा है माया लोगों के लिए। बीजेपी बेहतर योजना लाएगा। जैसे असम में ये स्कीम मैंने 2019 में इंप्लीमेंट किया, कोरोना का बीच में ही इंप्लीमेंट किया।
जी।
किसलिए? वो पैसा का सबसे जरूरत था कोरोना का समय में।
कोरोना के समय।
मध्य प्रदेश में शिवराज जी जो इसको किया, छह सात महीना पहले से किया और आप आज भी चल रहा है।
जी।
और शिवराज जी का पहले एक भी योजना फेल नहीं हुआ है, लेकिन jharkhand योजना फेल का जो लिस्ट है उसमें पहला नंबर में है। तो इसीलिए ये संख्या है 36 लाख 35 लाख, उसका क्रेडिबिलिटी नहीं है। नंबर दो, मैं इकोनॉमिक्स आपको समझा देता हूं।
जी जी।
ये फॉर्म लाने के लिए एक मिलने के लिए एक माताओं को सरकारी तंत्र में 300 से 400 रुपया खर्चा करना पड़ेगा, जो मीडिया में भी निकाल रहे हैं। फिर 4-5 दिन रोपनी या दूसरा काम को हटा के उनको सरकारी कार्यालय या जो भी केंद्र बनाए वहां आना पड़ा। तो 300 और 4 दिन का जो आपका वेतन लॉस्ट हुआ है, 700-800 रुपया का तो इसमें आपका ही इन्वेस्टमेंट है।
मतलब आप बोल रहे हैं कि जो महिलाएं जा रही हैं अपना काम छोड़ करके,
वो तो काम छोड़ के मतलब वेतन छोड़ के जा रहा है, काम में नहीं जाएगा तो उनको वेतन नहीं मिलेगा। एक दिन काम करने से उनको 200-150 रुपया 300 रुपया मिलते हैं। अगर आप 4 दिन नहीं जाते हैं, 800 तो उधार ही चला गया, तंत्र को भी 300, तो आप जो 2000 रुपया मिलेगा उससे तो 1100 रुपया सरकार वहां पास आपसे आपसे ले ही लिया है।
तो ये नैरेटिव जो आप बता रहे हैं, बीजेपी लोगों को जो बता रही है, लोग सुन रहे हैं, इसको समझ रहे हैं।
देखिए, मैंने इतना ही बताऊंगा कि 2-3 महीना से मेरा jharkhand में बराबर दौरा हो रहा है और हर बार मैं मेरा बीजेपी कार्यकर्ता को थोड़ा ज़्यादा ही कॉन्फिडेंट देखता हूँ।
जी।
जैसे आज मैं गया, दोबारा मेरा 25 तारीख को आना है।
जी।
एक सप्ताह में जब दूसरा बार लोगों को मिलता हूँ, लोगों को मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंट देखता हूँ। लेकिन सच तो यही बताना है, jharkhand पॉलिटिक्स का ऊपर आपका जितना नॉलेज है इतना नॉलेज मेरा नहीं है।
सो, मेरा देखने में गलती भी हो सकता है, ठीक भी हो सकता है।
नहीं, आप आप बिल्कुल सही देख रहे हैं और ये बिल्कुल लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। चर्चा भी है कि जब से आप की एक्टिविटी बढ़ी है बीजेपी में जो है एनर्जी थोड़ा बढ़ी है।
देखिए, बीजेपी में आपको दोबारा एक बात बता रहा हूँ, आप लोग jharkhand का प्रमुख चैनल भी है और आप लोगों का बात jharkhand का जनता सुनते भी है।
लेकिन आप जो
घुसपैठियों का जो समस्या है इसको इलेक्शन का साथ जोड़ के इसको नज़रअंदाज मत कीजिए। चुनाव का बात अभी मैं नहीं करता हूँ बिकॉज आई मैं बहुत ज़्यादा इस विषय को पॉलिटिकल नहीं करना चाहता हूँ।
जी।
चुनाव का बाद jharkhand का एक मीडिया टीम को मैं असम लेके जाऊंगा और मैं प्रेजेंटेशन भी दूंगा, पाँच साल में कैसे कैसे दो तीन परसेंट होते होते आज हमारा हालत क्या हो गया। फिर आप लोग को मैं वो जिला में भी भेजूंगा जो जिला में आज हिंदू समाज, असमिया समाज बारह तेरह परसेंट हो चुका है।
जी।
वो मुद्दा आप लोग jharkhand में उठाइए। ये हेमंत सोरेन जी से ऊपर का मुद्दा है। मैं तो चुनाव का बाद हेमंत सोरेन जी को भी मिलूंगा।
मतलब ये पॉलिटिक्स का सब्जेक्ट नहीं है, आप ये मान रहे हैं।
नहीं है, मैं उनको भी बोलूंगा कि आपका ऊपर आदिवासी समाज का विश्वास है और होना भी चाहिए। आपका एक फैमिली ट्रेडिशन है, बड़ा लीडर है। घुसपैठियों का मुद्दा आप कांग्रेस, बीजेपी, जेएमएम का नजरिया से मत देखिए और कांग्रेस का साथ मत रहिए, इसलिए वो आदिवासी का कभी भी रक्षक नहीं हो सकता है। ये तो तुष्टिकरण का राजनीति करता है। लेकिन हेमंत सोरेन जी हो, बाबूलाल मरांडी जी हो, अर्जुन मुंडा हो, संफाई सोरेन हो, सभी लोगों को एक मंच से बैठ के घुसपैठियों का खिलाफ काम करना पड़ेगा, नहीं तो आदिवासी समाज का अस्तित्व पहले खत्म होगा और बाद में पूरा jharkhand ही बदल जाएगा। आप रुका ही, आप रुक ही नहीं पाएगा। मुर्शिदाबाद देखिए ना, आपको असम जाना का जरूरत नहीं है, आप मुर्शिदाबाद देखिए।
जी।
मुर्शिदाबाद, मुर्शिदाबाद का जो टीएमसी विधायक है वो भाषण में क्या बोलता है कि अभी हिंदू थर्टी परसेंट हो चुका है, जब चाहे हम वो लोगों को निकाल दूंगा। तो ये सब तो रिकॉर्डेड वीडियो है।
आप दो बार क्रेडिबिलिटी का इस्तेमाल किए शब्द का। 2019 में, चूँकि 2019 से पहले आपकी सरकार थी, रघुवर दास उसका नेतृत्व कर रहे थे, ये जो नौकरी का जो मसला है जिस पे आप बोले कि पाँच लाख नौकरी नहीं मिल पाया, <clears throat> जैसे ही बीजेपी के लोग पाँच लाख नौकरी की बात करते हैं, उधर से तुरंत से एक सवाल खड़ा हो जाता है कि भाई बीजेपी ने जो वायदा किया दो करोड़ नौकरी का, उसका क्या हुआ।
बीस, हाँ,
मैं, मेरा सवाल जो है, ये अब चूंकि आप लोग चुनाव में जा रहे हैं, <clears throat> सिर्फ नौकरी का मसला नहीं है, अभी बांग्लादेशी घुसपैठ का जो मसला है, क्या कोई ठोस प्लान के साथ आप लोग जाएंगे चुनाव से पहले? आप लोगों को एक प्लान बताएंगे कि भाई हम लोग क्या करने जा रहे हैं? क्योंकि नौकरी के मसले पे तो आप बीजेपी को भी लेकर के सवाल है, जेएमएम को लेकर के भी सवाल है।
नहीं, आपको, आपको एक गलतफहमी है। बीजेपी ने जो नौकरी का वादा किया है वो नौकरी तो हमने दिया भी है और हमारा क्रेडिबिलिटी भी है।
जी,
जैसे असम का चुनाव का पहले मैं डिक्लेयर किया था कि मैं एक लाख नौकरी दूंगा, मैं पाँच लाख का बात नहीं बोला था, कि इसलिए मैं जानता हूं यह संभव नहीं है।
जी।
मैंने एक लाख का बोला और लास्ट वीक हम लोग पहुंच गया निन्यानबे हजार सतानबे में। खाली और नौ सौ तीन नौकरी देना है जो इस महीना में jharkhand का चुनाव का पहले ही मैं कंप्लीट कर दूंगा। मतलब हमारा हर प्रदेशों में जो भी चुनाव घोषणा होता है, आपका नज़दीक क्या है?
जी।
छत्तीसगढ़। क्या छत्तीसगढ़ में धान का मूल्य, मूल्य एमएसपी इकतीस सौ रुपया नहीं हुआ है?
बढ़ा बढ़ा जी।
क्या उड़ीसा में नहीं हुआ है? तो मामला आप चुनाव का घोषणा पत्र में आप क्या बोलते हो? अगर आपको यही बात आधिकारिक रूप से बोलना है कि बीजेपी ने झूठ बोला इसलिए हम भी झूठ बोला, तो वही बात आप बोल दीजिए।
जी।
अगर इतना ही बोलना है तब हम विशेषज्ञ कमेटी का निर्माण कर दूंगा, फिर कमेटी बताएगा बीजेपी झूठ बोला या जेएमएम झूठ बोला। लेकिन ये वादा आपका है, हर लोगों का व्यक्तित्व है। आप शिबू सोरेन जी का बेटा है, आप ऐसे नहीं बोल सकते हैं कि हमने पांच लाख का वादा किया, किया तो किया, क्या है? वो सैम पित्रोदा जी बोलते थे, हुआ तो हुआ, क्या हुआ है? तो इतना युवा शक्ति को आप ऐसा इतना ढीलापन में मत लीजिए। युवाओं का जब आंदोलन होते हैं, युवाओं जब गरज उठते हैं, तो ये हमारा बस का बात नहीं होता है उनको कंट्रोल करने के लिए।
जी। अभी चूंकि युवा की बात कर रहे हैं आप, नौकरी के मसले पे खास करके जो jharkhand का युवा है इतना परेशान है, बार बार जेएसएससी जैसे जो संस्था है वो कैलेंडर नया जारी करता है, इस बार भी नया कैलेंडर जारी किया, उसमें भी डेट को लेकर के इशू है। मतलब जो ये नाराज़गी है युवाओं की, एक तो आपका तेईस तारीख को कार्यक्रम भी है युवा मोर्चा का, कैसे युवा जो पार्टी के बाहर के जो लोग हैं और जो नाराज़ हैं उनको जोड़ने के लिए क्या कोशिशें की जा रही हैं?
देखिए, दो बात है विश्वसनीयता। जैसे हम भी युवाओं को जब वादा करूंगा चुनाव का घोषणा पत्र से, हमें इतना ही करना है जो हम कर सकता हूं, ना ज्यादा ना कम, जितना हो सकता है आप करिए। जैसे हमारा असम में फिक्स थे कौन महीना में एपीएससी बोलता हूँ, आप जो जेएससी बोलते हैं, कौन दिन एग्जाम होगा, और हर साल एग्जाम होना पड़ेगा, हर साल उसका रिजल्ट भी देते हैं और अपॉइंटमेंट भी होते हैं।
जी। जी।
कोई सारा प्रदेशों में इसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है। मेरा लगता है कि हमें जब बीजेपी का सरकार होगा, हमें डेफिनेट बोलना है कि हर साल का सितंबर में ही आपका प्रिलिमिनरी होगा, अक्टूबर में आपको मेंस होगा, कैलेंडर लोगों को मालूम पड़ना चाहिए। आज jharkhand से युवा का पलायन, jharkhand में अपार खनिज है,
जी।
jharkhand से युवाओं का पलायन ये होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन आज jharkhand से इतना लोग माइग्रेट कर रहे हैं, विदेश तक गया है काम करने के लिए, और बड़ा काम नहीं,
छोटे छोटे काम,
जो काम दैनिक मजदूरी का काम होता है, जो आप jharkhand में उसका संभावना ज्यादा है।
जी।
jharkhand का जो खनिज है, jharkhand का जो अद्भुत संपद है, ये सबको हम अच्छा से एक्सप्लॉइट करता हूं। आज jharkhand में कोयला है, you could have been net supplier of power, आप ही देश को इलेक्ट्रिसिटी दे सकता था, लेकिन आज यहां से कोयला जाता है और प्रदेशों में इलेक्ट्रिसिटी का निर्माण होते हैं।
बिल्कुल।
वन नेशन वन ग्रिड है। jharkhand का जो कोयला है, जो भी कोयला चलाने आते हैं उनको बोलिए आप कोयला तभी आपको ऑप्शन मिलेगा जब साथ में आप एक पावर प्लांट खड़ा करेगा। खाली कंडीशन ही लगाना है, आपको इन्वेस्टमेंट भी करना नहीं है। आज यहां से यूरेनियम जाते हैं, फिर प्रोसेस होने के बाद यहाँ यूरेनियम फिर दोबारा लौट के आते हैं, लेकिन फैक्ट्री यहाँ नहीं है।
मतलब आप बोल रहे हैं कि नीतिगत मामलों में जो
नीतिगत कोई कोई मामला बहुत बड़ा इसमें चमत्कार नहीं चाहिए, खाली एक निर्णय कीजिए, कोयला लेके नहीं जाएगा तो कोल इंडिया का पास पैसा भी है। jharkhand का डेवलपमेंट के लिए एक बड़ा विजन लेके आपको आना पड़ेगा और तब jharkhand का कोई युवा पलायन नहीं करेगा, कारण भगवान ने jharkhand को वो दिया है जो किसी का पास नहीं है।
खनिज के मसले पे भी मैं सवाल अभी करने वाला था, क्योंकि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का जो निर्देश आया, जजमेंट आया, और इसको लेकर के अब हेमंत सोरेन जो है इस तरीके से वो भुना रहे हैं राजनीतिक तौर पे, चूँकि एक लाख छत्तीस हज़ार बकाया का जो मसला था वो बार बार जेएमएम और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खुद लगातार उठाते थे। अब जब सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया है तो वो ये बोल रहे हैं कि पिछली सरकारें जो है इसको लेकर के प्रयास नहीं की और यही वजह है कि अब तक ये पैसा नहीं आ पाया था।
नहीं नहीं, वो बात वो बात नहीं है, उस केस में असम भी पिटिशनर थे।
अब बिल्कुल, उसमें कई स्टेट पिटिशनर थे।
तो ये हमारा स्टेट का ये सामूहिक प्रयास था। बीजेपी शासित प्रदेश भी है, जेएमएम भी है। प्रयास का मतलब क्या है? सुप्रीम कोर्ट में केस लगा, जब चुनाव हुआ, जब सुनवाई हुआ, जजमेंट दिया, उसमें बीजेपी शासित प्रदेश भी लगे रहा लगे रहा, jharkhand भी लगे रहा।
जी।
तो अभी ये कानून भी हम लोग एक साथ बनाया था, jharkhand कोयला के लिए बनाया, हमने तेल के लिए बनाया। तो अभी जाके इसका जजमेंट आया है और ये जजमेंट भारत सरकार अपील भी नहीं कर रहे, रिव्यू भी नहीं कर रहे।
जी।
मतलब क्या है, इस जजमेंट में भारत सरकार भी ठीक है, राज्य को अधिकार मिले।
बिल्कुल।
तो ये हेमंत सोरेन जी खाली नाम लेने से नहीं होगा, उस वकील को हम लोगों ने भी लगाया।
एक चीज़ जो देखने को मिल रहा है सांगठनिक तौर पे कि हेमंत सोरेन इंडिया अलायंस के एक नेता हैं और वो सर्वमान्य हैं इंडिया अलायंस में, कोई चैलेंज नहीं है उधर या फिर कोई और दावेदारी नहीं है। आपके तरफ से कौन चेहरा होगा?
देखिए, बीजेपी में वो कभी भी समस्या नहीं होते हैं, इसलिए बीजेपी आम लोगों का पार्टी होता है, परिवारवाद यहाँ में नहीं चलता है। तो हमारा पास नेता है, सामने ही आपका नेता है, तो इसीलिए जब पार्टी निर्णय ले लेगा, आज हम लोग बाबूलाल मरांडी जी का नेतृत्व में चुनाव लड़ रहा हूं और हमारा पास नेचुरल लीडर्स है और एक नहीं, तो इसीलिए पार्टी उचित समय में पार्टी निर्णय लेगा।
जी।
और आप एक बात देखिए, हमारा जो भी नेता होते हैं, जो भी प्रदेश में, जैसे उड़ीसा में, उड़ीसा का लोग मुझको क्वेश्चन कर रहा था, आपका सीएम कौन होगा, फेस कौन होगा? क्या आज मोहन माझी गरीबों का घर से आके सीएम नहीं बना? क्या आज उन्होंने सबसे बड़ा बढ़िया काम नहीं कर रहे? छत्तीसगढ़ में भी ये क्वेश्चन आते थे कि इंडिया का सामने, इंडी का सामने, हमारा कांग्रेस का सामने भूपेश बघेल है, सर्वमान्य है।
जी।
एक ही क्वेश्चन मुझको किया था छत्तीसगढ़ में, आपका सामने कौन है? तो हमने बोला भाई चुनाव होने दीजिए, आपको अच्छा चेहरा मिल मिल जाएगा। आज सब लोग छत्तीसगढ़ में इतना खुश है, दो दो आदिवासी मुख्यमंत्री है, कौन पार्टी से दो आदिवासी मुख्यमंत्री है आज का दिन में?
लेकिन jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के जो लोग हैं आप ही के बयान को याद दिलाते हैं, खास करके लोकसभा चुनाव के दौरान कि एनडीए के तरफ से तो मोदी जी हैं, इंडी, इंडी, इंडिया के तरफ से कौन है, दूल्हा कौन है, आप ये पूछते थे।
आपका तरफ से भी राहुल गांधी थे, नहीं वो तो हमने कहीं नहीं बताया। हमने तो सुना नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी का ही बात बताया था कि आपका तरफ राहुल गांधी है, क्या नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी का कंपैरिजन हो सकता है? हमारा तो, हम तो मान के चला था कि राहुल गांधी आपका नेता है, तो उसमें हमारा कोई संदेह तो नहीं था।
आपके संगठन में वो चेहरे जो अपने आप को दावेदार मानते हैं विधानसभा चुनाव में टिकट को लेकर के, उनमें भी काफ़ी सारा जो है असमंजस है। मेरा सवाल ले लीजिए पहले, उनको ये लग रहा है कि भाई टिकट के लिए हम जाएं किन के पास, क्या हिमंता बिस्वा सरमा के पास जाएं, अर्जुन मुंडा जी के पास जाएं, बाबूलाल मरांडी के पास जाएं, कि शिवराज सिंह चौहान से मिलें, किन से मिलें कि टिकट जो है मेरा कंफर्म हो जाए, क्योंकि चेहरे बहुत हो गए हैं।
हाँ, पहला तो पहला तो उत्तर है मेरा पास मत आई है। इसलिए jharkhand का टिकट jharkhand का नेताओं और jharkhand का प्रदेश चुनाव कमेटी को देना है। और मैं नहीं मानता हूं कि मुझको आके कोई मिले भी, एक बायोडाटा दे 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 के चला जाए, मैं उसका कैसे आकलन करूंगा? तो इसीलिए मैं यहाँ कार्यकर्ता का रूप से हूं, सपोर्ट करने के लिए हूं, निर्णय लेने के लिए नहीं हूं।
जी,
और मैं मानता हूं ये बात शिवराज जी के लिए भी है। हम लोग दोनों का पास आने से हम क्या बोल सकता हूं? कागज देखूंगा, आप ठीक है, अच्छा लगा है, चाय पी के जाइए, इतना ही बोलूंगा।
मतलब लोग समय अपना बर्बाद नहीं करें, आए मिलें।
लोग जो भी, लोग भी जो बोलना है, बाबूलाल मरांडी जी को मिलिए, अर्जुन मुंडा जी को मिलिए, बाउरी जी को मिलिए, संगठन महामंत्री जी को मिलिए, जो यहाँ आपको आकलन कर रहे, जो हर दिन आपको देख रहा है, वही लोगों को आप मिलिए, उससे असेसमेंट हो जाएगा।
हम्म जी,
हम लोग दोनों को मिल के क्या होगा? हमारा, हमको तो सब कार्यकर्ता ही हमको अच्छा लगेगा।
एक जो बदलाव अभी हुआ है, सरयू राय jharkhand के वरिष्ठ लीडर हैं, पहले बीजेपी में ही थे, वो अब जेडीयू का दामन थाम लिए हैं, नीतीश कुमार जी की पार्टी का। नीतीश कुमार जी आप लोगों के साथ हैं। jharkhand में क्या, चूँकि ऑलरेडी आप आजसू के साथ संभवतः चुनाव लड़ने जा रहे हैं मिलकर के, अब सरयू राय जी के जेडीयू में आने से एक कमलेश सिंह जी हैं एनसीपी अजीत गुट के, जो हुसैनाबाद से चुनाव जीत करके आते हैं, क्या इतना स्पेस है jharkhand बीजेपी में कि इन सारे लोगों को एक साथ मिल करके आप चुनाव में जाएं?
हाँ, देखिए, मेरा जो अपना व्यूज है, सरयू रॉय जनता दल यू में शामिल हुआ है।
जी।
जनता दल यू हमारा प्रमुख एनडीए का एक प्रमुख घटक दल है।
जी।
हमारा प्रयास होना चाहिए जनता दल यू हो, आसू हो, बीजेपी हो या एनसीपी अजीत पवार ग्रुप हो, सबको मिल के चुनाव लड़ना है।
जी।
लेकिन कभी-कभी चुनाव आइडियलिस्टिक होने से भी नहीं होते हैं। उस सीटों में हमारा कौन दावेदार है उसका भी बात हमें सुनना पड़ेगा।
जी।
लेकिन आइडियली मुझको लगता है कि सरयू राय जी जब पहले अपना दल बनाया था
जी।
तब गठबंधन होने का कुछ भी संभावना नहीं था, लेकिन अब जनता दल यू में चला गया था, गया है तो उनका साथ जरूर बातचीत होना चाहिए। और मैं एक बार उनको मिल भी चुका हूं और बातचीत हम लोग करेगा। फिर बाद में jharkhand प्रदेश चुनाव कमेटी और हमारा सेंट्रल लीडरशिप इसका ऊपर डिसीजन लेगा। लेकिन सुदेश जी हो, सरयू राय जी हो, दोनों से मैं और शिवराज जी निरंतर संवाद कर रहा हूं।
एक नई पार्टी बनी है jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा। jayram mahto एक युवा हैं, संभवतः आप उनके बारे में जानकारी ले ही चुके होंगे। लोकसभा चुनाव के दौरान जो है वो एक फैक्टर बने कई इलाकों में। क्या हिमंता बिस्वा सरमा jairam mahto फैक्टर पे भी नज़र रख रहे हैं और क्या संभावना आप तलाश रहे हैं साथ में जोड़ने का, या फिर बाद की कुछ राजनीति हो सकती है?
देखिए, देखिए jayram mahto जी आंदोलन से उभरते हुए एक नेता है और ऐसे नेता साधारणतः बीजेपी हो कांग्रेस हो किसी का साथ संपर्क रखना वो लोग पहला चुनाव में कम से कम मेरा हिसाब से डिफिकल्ट है।
जी।
इसलिए देश भर में ऐसा लोगों का साथ हमारा बातचीत होते हैं।
जी।
पहला बार ही अगर बीजेपी कांग्रेस जेएमएम किसी का साथ अलायंस करेगा तो उनका क्रेडिबिलिटी में क्वेश्चन आएगा, लोग क्वेश्चन करेगा उनको, तो इसीलिए वो लोग हम लोगों से दूर रहना पसंद करता है। लेकिन आपका थ्रो से मैं यही भी बोलूँगा कि किसी का साथ, जयराम जी का साथ हो और जो भी jharkhand का डेवलपमेंट चाहते हैं, jharkhand का विकास चाहते हैं, उनका साथ बीजेपी को बैठने में, बातचीत करने में, चाय पीने में कोई समस्या नहीं है।
हम्म। जी। आप बड़ी बात बोल रहे हैं, मतलब आप प्रस्ताव दे रहे हैं कि आप साथ में आकर के बैठ सकते हैं।
नहीं, मैं इतना ही मैं इतना ही बोला हूँ। मेरा सबको आप थोड़ा देखिए, बैठने में, चाय पीने में कोई समस्या नहीं है।
हाँ, मतलब चाय पीना राजनीति में
नहीं, लेकिन उसका आगे
जी।
उसका आगे जाने के लिए सीरियस बातें होना पड़ेगा। मेरा नहीं लगता है कि इस चुनाव में वो संभव होगा। मेरा लगता है अगर इस चुनाव का पहले हम लोग खाली एक बार चाय पी भी लेता हूँ वही ठीक है। आगे में चुनाव एक साथ लड़ना, एक साथ जाना, मेरा ये प्रैक्टिकल नहीं लगता है। इसलिए मैं बहुत ही प्रैक्टिकल लोग हूँ और मुझको कहीं दृष्टिकोण से इसको प्रैक्टिकल नहीं लगते।
एक जो एक दो सवाल है उसके बाद समाप्त कर देंगे इंटरव्यू। लोकसभा चुनाव में ये देखने को मिला कि हेमंत सोरेन उस वक्त जेल में थे। ईडी जब कार्रवाई शुरू की उस दौरान सबसे पहले आरोपी के तौर पे हेमंत सोरेन उभरे, लेकिन जब जेल गए तो वो पीड़ित बन गए और इसको jharkhand मुक्ति मोर्चा और उनकी जो पत्नी जो अब विधायक हैं गांडे से कल्पना मुर्मू सोरेन, उन्होंने खूब भुनाया और उसका लाभ भी उनके अनुसार मिला जिसका वो दावा कर रहे हैं। हेमंत सोरेन एक दो दिन पहले उनका जन्मदिन था, जन्मदिन के मौके पे जेल से निकलते समय जो मुहर लगता है कैदियों को, वो तस्वीर साझा करके वो कई सारी बातें एक तरीके से खुद को पीड़ित के तौर पे पेश कर रहे थे। क्या चुनाव के दौरान हेमंत सोरेन अगर अपने आप को पीड़ित के तौर पे लेकर के घूमते हैं, इसको कैसे आप लोग निपटेंगे इससे?
देखिए, ये jharkhand का जनता को निर्णय लेना है। क्या jharkhand में सुशासन है? क्या jharkhand में गुड गवर्नेंस है? कि jharkhand में बिना खर्चा करते हुए सरकारी काम होते हैं? क्या jharkhand में सब कुछ ठीक है जो आप चाहते हो? jharkhand का हर लोग जानते हैं कि पांच साल में कैसा शासन jharkhand में रहा और jharkhand का लोग ही निर्णय करेगा कौन पीड़ित है, कौन आरोपी है। अगर jharkhand सरकार ठीक ठाक चला कि राजनेताओं में करप्शन नहीं है, तीन सौ करोड़ किसी का घर से नहीं मिला था, पैंतीस करोड़ किसी का घर में नहीं मिला था, आईएएस अधिकारी का घर से पाँच एकड़ दस करोड़ नहीं मिले थे, jharkhand में सब कुछ ठीक है, तब तो वो पीड़ित है।
जी।
लेकिन jharkhand में अगर सब कुछ नहीं चला है
जी।
तब वो पीड़ित है कि आरोपी है, jharkhand का लोग ही उसका निर्णय लेगा।
एक आखिरी सवाल, हेमंत सोरेन का कोई काम आपको ठीक लगा होगा अब तक? अगर एक भी काम आपको लगता है कि उन्होंने ठीक किया है जो आप बताना चाहें?
आ, इस जो जितना मैंने jharkhand को देखा और परोसने का कोशिश किया कि ये स्टेट
जी।
मुझको इतना ही दुख है कि jharkhand में जितना संभावना है और jharkhand देश का अग्रणी प्रदेश बन सकता है, शायद हम लोग बहुत ही हर चीज को पॉलिटिकली सोचते सोचते हम jharkhand का बृहद विकास को हमने कहीं ना कहीं कंप्रोमाइज कर रहा हूं। मैं नहीं बोलूँगा कि गलत किया अच्छा किया, किसलिए मेरा व्यक्तिगत परिचय बहुत सीमित है। हो सकता है कि लोगों के लिए काम भी किया होगा, नहीं भी किया होगा, लेकिन जो मैक्रो एंगल बोलता है, एक बाहर से देखते हुए जो नज़र होते हैं, वो नज़र से मैं इतना ही बोल सकता हूं कि jharkhand का संपदों का अगर अच्छा व्यवहार होते थे, सुशासन होते थे, तो jharkhand आज बहुत ही अग्रणी प्रदेश बन सकते हैं।
जी।
इसके लिए मैं किसको दोष देना चाहिए मैं नहीं बोलूँगा, किसलिए मैं व्यक्तिगत होना नहीं चाहूँगा।
जी।
मैं इतना ही बोलूँगा कि ये पाँच साल भगवान ने आपको अपॉर्चुनिटी दिया था, आपने ये अपॉर्चुनिटी को कितना jharkhand के लिए इस्तेमाल किया, शायद वो आप खुद ही सोचेगा।
अब जब नज़र की बात है तो आखिरी एक और सवाल हो जाए कि क्या आप अपनी नज़र से क्या देख पा रहे हैं आने वाले चुनाव में? क्या बीजेपी आ रही है, आप ये ऐसा महसूस कर रहे हैं?
कि सरकार सरकार बीजेपी का ही होगा, लेकिन मेरा जो अपना तमन्ना है कि चुनाव का बाद ये ना पूछे मुझको कोई लोग कि आप आदिवासियों का सीट नहीं मिला, नॉन आदिवासियों का सीट मिला, आपने नॉन आदिवासी का सीट मिला, आदिवासी का, गैर आदिवासी का सीट मिला, आदिवासी का सीट मिला, इसका नहीं मिला, इसका नहीं मिला।
जी।
मेरा लगता है कि jharkhand में हमें हर जिले में, हर समूह में हमें सीट जीतना चाहिए।
जी।
प्रयास चुनाव जीतना नहीं है, प्रयास है हर समूह का विश्वास में हम लोग खरा उतर सकते।
ट्राइबल बहुल स्टेट है सर, क्या आप अभी इस वक्त यह बताने के लिए सक्षम हैं कि अगर बीजेपी सरकार में आती है तो कोई बीजेपी का ट्राइबल चेहरा ही होगा जो सीएम होगा?
देखिए, ट्राइबल बहुत स्टेट है, लेकिन ट्राइबल महोत्सव में भी ट्राइबल का व्यंजन को मना कर दिया जाता है। किस लिए? एक विशेष समुदाय नाराज हो जाएगा। ट्राइबल का जो व्यंजन होता है, लास्ट आदिवासी महोत्सव में था, इस आदिवासी महोत्सव में मैंने एक बड़ी अच्छी वीडियो देखा, तो जो स्टॉल बनाया था फूड फेस्टिवल, वो लोग बोल रहे कि हमें सरकार मना किया है कि ये दो व्यंजन मत लाइए।
जी। जी।
आप देखिए कहां से कहां हम लोग जा रहा हूं। एक विशेष समुदाय का तुष्टिकरण के लिए आप ही बोल रहे हैं jharkhand आदिवासी बहुल देश है, प्रदेश है।
जी।
आदिवासियों को बोला जाता है कि ये खाना आप नहीं ला सकते हो। क्या बीजेपी ने कभी ऐसा किया था? मैंने पाकुड़ में आदिवासी लोगों का विडंबना खुद देखे आया हूं, छात्रावास में देख के आया हूं। जेएमएम अभी नहीं मानते हैं ये आदिवासी प्रमुख प्रदेश है।
बीजेपी तो मानती है।
बीजेपी मानते, जेएमएम नहीं मानते। जेएमएम को अभी एक ही है कि एक विशेष वर्ग को आप तुष्टिकरण करो,
आप
लेकिन हम आदिवासियों के लिए प्रतिबद्ध था, प्रतिबद्ध हूं और आगे भी प्रतिबद्ध रहूंगा।
आखिरी सवाल है, आजसू के साथ सीटों को लेकर के बातचीत हो गई है?
अच्छा से, अ, मैंने दो बार सुदेश जी को मिला, शिवराज जी ने भी एक बार मिले और वो गृह मंत्री जी का साथ भी निरंतर संपर्क में है। मैंने इतना ही सुदेश जी को भी बोला हूँ और बीजेपी को भी, हमारा प्रदेश नेतागण को भी मैंने बोला हूँ कि हमें प्रैक्टिकल अप्रोच लेके एंड एकोमोडेशन का अप्रोच लेके हमें चलना है और हमारा आइडेंटिटी बीजेपी से एनडीए बनाना है।
जी। जी।
तो इसीलिए मेरा लगता है कि सब कुछ ठीक चलेगा।
शुक्रिया सर समय देने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बायोम मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, individual doubt counters, video lectures, student tracking system, library facility, 100% result oriented rankers batch, study package and class notes in PDF.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.